Hello dear friends, welcome back to my channel और मैं हूँ Khushi. दोस्तों, चैनल पर नए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से हम खूबसूरत सी कुर्ती घर पर डिज़ाइन कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर पेचेस लिए हैं जो मेरे पास पड़े थे और ये कपड़ा भी मेरे पास काफ़ी टाइम से पड़ा था क्योंकि ये कपड़ा बहुत ज़्यादा नहीं है, ये कपड़ा कम है, एक मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा है और इसका जो लेंथ है वो ज़्यादा होती है इस तरह से टुकड़ों की, इसीलिए मैं इसमें से मैं कुर्ती बनाने वाली हूँ। तो इसमें कटिंग करने से पहले मैं यहाँ पर अस्तर ले रही हूँ। अस्तर को मैंने फुल नहीं लिया है, सिर्फ ऊपर के पार्ट के लिए ही लिया है। तो यहाँ पर देखिए फोर फोल्ड करके मैंने अस्तर को रख दिया है और इसकी लंबाई और चौड़ाई हम देख लेते हैं। तो लंबाई हो रही है उन्नीस इंचज़, चौड़ाई हुई है टेन इंचज़। फोर फोल्ड करने के बाद हमें मिले हैं टेन इंचज़। तो अब हमें किस तरह से कुर्ती की सबसे आसान तरीके से कटिंग करनी है। आपकी कोई भी कुर्ती ले लीजिए जो आपको बहुत ही अच्छे से फिटिंग में आ रही हो, उसे आप उल्टा कर लीजिए। उसके बाद आप बीच में से इस तरह से फोल्ड कर लीजिए और जो आपका फैब्रिक है उसके ऊपर आप बिछा दीजिए। और आपको क्या करना है, जो आपका गले का निशान है उसे करना है, उसके बाद जो शोल्डर का निशान है वहाँ पर निशान कर लेना है और इस तरह से स्लीव को टर्न कर लेना है। और जो स्लीव की जो डिज़ाइन है उसी तरह से हमें यहाँ पर भी ड्राइंग कर लेनी है, सेम उसी तरह से स्लीव को रखते हुए। उसके बाद जो फिटिंग का जो शेप है उसे भी सेम उसी तरह से देना है। देखिए इस तरह से मैंने डिज़ाइन को ड्रॉ कर लिया है। अब ये हमारी कटिंग हो चुकी है। आपको मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आपकी कुर्ती है वो परफेक्टली फिटिंग में आपकी कटिंग होगी और आपको पहनने में भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर जो हमारा नेक है वो उसकी चौड़ाई हो रही है तीन इंचीज़ और लेंथ में यहाँ पर बैक के लिए ले रही हूँ ढाई इंचीज़ और फ्रंट के लिए मैं ले रही हूँ दो इंचीज़। आप अपने हिसाब से नेक का नाप रख सकते हैं, कम या ज़्यादा। मुझे नेक बहुत डीप पसंद नहीं है, इसीलिए मैं हमेशा कम नेक रखती हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो हमारा फ्रंट का नेक है उसे हम कट कर लेंगे और जो बाकी की फिटिंग की जो है उसे हम कट कर लेंगे। शोल्डर से लेकर यहाँ पर देखिए नीचे की ओर जो फिटिंग है उसे भी हम कट कर लेंगे इस तरह से। और फिर एक पार्ट हम निकाल लेंगे बीच में से और जो एक पार्ट है उसे हम यहाँ पर बैक पार्ट का जो नेक का कटिंग है उसे भी हम कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे फ्रंट और बैक दोनों अलग हो चुके हैं और दोनों की कटिंग हो गई है। तो दोस्तों ये बहुत ही आसान तरीका है कटिंग करने का। आपको बिल्कुल भी मेज़रमेंट पता नहीं चल रहा है कि किस तरह से लेना है, तो आप आसान तरीके से आपकी kurti cutting कर सकते हैं। अब जो मेन फैब्रिक है उसके ऊपर अस्तर को हमें इस तरह से बिछा कर रखना है और जिस तरह से हमें कटिंग की है सेम उसी तरह से हमें कटिंग कर लेनी है।
आपको कटिंग करते समय ध्यान रखना है, फ्रंट और बैक दोनों के पार्ट की अलग अलग कटिंग होगी, नेक की बाकी सेम ही कटिंग होगी। अब इस तरह से मैंने यहाँ पर अभी नेक की कटिंग नहीं की है, वो हमें यहाँ पर अटैच करने के बाद ही नेक की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से रखने के बाद हमें अस्तर को अटैच कर लेना है, जो मेन फैब्रिक है उसके ऊपर दोनों को। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने दोनों जो अस्तर थे उन्हें मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लिए हैं। और यहाँ पर नेक में मैंने क्या किया था कि सीधी साइड रखा था अस्तर को और फिर यहाँ पर सिलाई करने के बाद इसे टर्न कर दिया है, तो हमारे नेक है वो भी रेडी हो चुके हैं। अब यहाँ पर मैं ये जो पेच लिए हैं उसे इस तरह से यहाँ पर सेंटर में अटैच करूँगी, तो जो कुर्ती का लुक है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने तीनों पेज को अटैच कर दिया है और दिखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। अब हमें आगे क्या करना है, दोनों जो पार्ट है उसके मुंह को आमने सामने रखेंगे और दोनों के शोल्डर को इस तरह से मिलाते हुए यहाँ पर हम सिलाई कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों के शोल्डर को मिला लिया है और ये देखिए ये हमने रेडी कर लिए हैं दोनों पार्ट को अटैच करके। अब हमें यहाँ पर स्लीव को अटैच करना है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर स्लीव की कटिंग कर ली है। अगर आपको स्लीव की कटिंग की वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको लिंक मिल जाएगी। तो जो स्लीव का सेंटर है उसे लेना है और जो मेन हमारा कुर्ती है उसका जो शोल्डर का जो सेंटर है उसे लेना है। दोनों को मिलाते हुए इस तरह से रखना है और इस तरह से हमें अटैच करनी है स्लीव को। देखिए सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी दोनों के सेंटर को मिलाते हुए रखना है और स्लीव को अटैच कर लेना। यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने स्लीव्स को अटैच कर दिया है। यहाँ पर बीच में मैंने थोड़ी सी प्लेटें लगाई हैं स्लीव में। अब हमें आगे क्या करना है, इसे हम इस तरह से टर्न कर लेंगे, उल्टा कर लेंगे और स्लीव से हमें पकड़ना है और नीचे तक हमें लेकर जाना है। यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है और यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है, जो हमारा कमर वाला पार्ट है वहाँ तक। तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें सिलाई करनी है, दोनों साइड इसी तरह से। यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ पर हमें सिलाई को रोक देना है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर देखिए सिलाई कर ली है, यहाँ से लेकर यहाँ पर मैंने सिलाई को रोक दी है। अब आगे हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए धागे ऐसे ही दिखाई दे रहे हैं, तो उसके लिए हमें यहाँ पर एक साइड से हमें स्टार्ट करनी है सिलाई करने में। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे तो क्या करेंगे, हम इसे यहाँ पर दो बार फोल्ड करेंगे, ये वन और ये टू। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने दो बार इसे टर्न कर लिया है और कॉर्नर पर हमें सिलाई करनी है। और यहाँ पर देखिए हमने जो सिलाई छोड़ी थी वहाँ पर जब हम आ जाएंगे तब मशीन को आपको उठा लेना है और घुमाते हुए मशीन को दूसरी साइड भी इसी तरह यहाँ पर लेकर आना है, ताकि यहाँ पर हमारा अच्छे से क्रॉस बनेगा।
तो इस तरह से हमें दोनों साइड कर लेना है तो हमारे सारे धागे हैं वो छिप जाएंगे। यहाँ पर भी देखिए इसी तरह से करना है, सिलाई रोक दी है। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी कुर्ती बनकर रेडी हो चुकी है। यहाँ पर देखिए जो हमारे धागे दिखाई दे रहे थे वो भी छिप चुके हैं और यहाँ पर अच्छे से यहाँ पर देखिए क्रॉस हो गया है। बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग के साथ ही हमारी कुर्ती बनकर रेडी हो चुकी है। यहाँ नीचे की ओर भी हमने टर्न करके अंदर की ओर जो धागे थे वो छिपा दिए हैं। और ये कुर्ती बहुत ही ज़्यादा सिंपल थी, लेकिन यहाँ पर ये इस तरह से हमने पेच को अटैच किया है, जिससे ये कुर्ती बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। हैंडवर्क का जो पेच है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं और अभी ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है इस तरह की कुर्तियाँ। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। तो फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ।